आज मेरी यानि महाराश्ट्र इंडस्ट्री इस डेवलप्मेंट इंस्टिटूट आपके लिए लेकर आये हैं वाल हैंगर मैनुफेक्ट्रिंग बिसनस पर एक विशेश डॉक्यमेंटरी वाल हैंगर जो आपको सामाने तोर पर हर घर में दिवार पर फिट किया हुआ दिखता है जो कपड़ों को लटकाने के लिए उपयोग करते हैं वाल हैंगर के डिमांड मार्केट में बढ़ रही है क्योंकि नए घर या पुराने घर में लोग पहले जैसे अब कीलों पर कपड़ा लटकाना पसंद नहीं करते हैं अब ये wall hanger direct wall में fit करते है या अलमारी के दरवाजे को भी fit करते है Wall hanger बनाने के लिए लगने वाली machinery है Wall hanger strip cutting machine, strip folding machine, punching machine Wall hanger बनाने के लिए आपको raw material की अवशक्ता होगी जो की है steel strip, steel rod Manufacturing process सबसे पहले SS strip को required length में cut किया जाता है अब इस cut किये हुए strip को die folding machine की मदद से fold किया जाता है Fold किये हुए strip को punching machine की मदद से punch किया जाता है इस punch किये हुए SS strip में SS rod fit किया जाता है अब इस stainless steel rod को folding machine की मदद से 90 degree में fold किया जाता है इस तरह तयार हुए wall hanger को pack करके market में बेजने के लिए भीजा जाता है तो इस प्रकार आज हमने wall hanger manufacturing business की जानकारी ली यदि आपको ये business शुरू करने के लिए किसी भी जानकारी की आवशकता है और यदि आप इस व्यावसाइक उस्थापित करने के लिए अधिक vibrant या कोई विशेशग्य सला या कोई financial सहायता चाहते है तो आप screen पे दिये गए website पर विजिट करें या number पर भी call कर सकते है व्यावसाइक विचार चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल मीडी उद्योग विश्व को subscribe कर सकते हैं और notification bell पर click कर सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो like करें, comment करें और इस वीडियो को share करें